रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम ye desh hai hamara. 3 दिसंबर किसका नंबर, क्या आपको लगता है 2024 के लिए यह चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है?
जादूगर राजस्थान से लेकर chhattisgarh के सौदागर सब छू मंतर।
किसी ना किसी मंदिर में पहुंच जाते हैं, मूर्ति के सामने ध्यान लगा के बैठ जाते हैं, तिलक लगा के चौड़ा सा।
लेकिन ये क्या बात कर रहे हैं?
मैंने वही गिनाया, पहला पहली चीज गिनाई कि नहीं गिनाई?
ये कह रहे हैं मेरा कोई काम नहीं, ये आम आदमी पार्टी में कमी।
पहली चीज गिनाई कि नहीं गिनाई? अब बोले सोनिया गांधी करप्ट है कि नहीं है?
क्यों लेके घूमते थे बताइए, क्यों लेके घूमते थे वोटर स्कैम का घोटाले पर, क्यों लेके घूमते थे बताइए, क्यों लेके घूमते थे वोटर स्कैम?
अब बोले सोनिया गांधी करप्ट है कि नहीं है? क्योंकि कोर्ट ने इसको केस को रिजेक्ट कर दिया। बोलिए सोनिया करप्ट है कि नहीं?
ये मात्र मंदिर का रेनोवेशन नहीं हो रहा है, यहां समाज को बांट के वोट की राजनीति है।
क्या बात कर रहे हैं? मंदिर का रिनोवेशन होना समाज को बांटना हो गया।
ये
आप कह रहे हैं अयोध्या में मंदिर बनना समाज को बांटना है, काशी विश्वनाथ का मंदिर को बढ़ाना समाज को बांटना है।
मैं बिल्कुल कह रहा हूं, बिल्कुल आप मंदिर बनाइए, आप मंदिर।
कमाल है बात, कमाल की बात है ये तो।
आप देख रहे हैं ye desh hai hamara amish devgan के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम ye desh hai hamara. एक महीने तक चले सियासी संग्राम का नतीजा करीब एक हफ्ते बाद हम सबके समक्ष होगा और यह तय हो जाएगा कि कौन करेगा राज और किसके सर से छिन जाएगा ताज। 5 राज्यों का रिजल्ट सामने आता ही 2024 की भी उल्टी गिनती की शुरुआत हो जाएगी, लेकिन चुनाव का अंतिम दौर आते आते सियासी तापमान सारे रिकॉर्ड तोड़ चुका है। सनातन से लेकर करप्शन तक प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस के खिलाफ चौतरफा मोर्चा खोल डाला है। लेकिन इसी बीच प्रधानमंत्री मोदी श्री बांके बिहारी के दर्शन करने मथुरा पहुंच गए, जिसे लेकर कांग्रेस और बाकी विरोधी दलों ने आसमान सिर पे उठा लिया। विपक्ष कह रहा है कि भारतीय जनता पार्टी पोलराइजेशन का गेम खेल रही है, उसकी चाल चल रही है, तो बीजेपी विपक्ष पर सनातन विरोधी होने का लगातार आरोप लगा रही है। लेकिन इस चुनावी गर्मी के बीच एक और बड़ी घटना हुई है। भड़काऊ एजेंडा चलाने में बड़े एक्सपर्ट लेकिन छोटे ओवैसी खुलेआम पब्लिक रैली में पुलिस वाले को धमकी देने पर उतर आए थे। और इन सब के बीच कश्मीर से केरल तक हलाल के नाम पर भी सियासी झटके का दौर जारी है। तो आज जनता के बीच इन तमाम मुद्दों पर होगी सबसे बड़ी पॉलिटिकल बहस। 3 दिसंबर किसका नंबर, आज का एजेंडा खास तौर पर यह देश है हमारा में इसी विषय पर व्यूअर्स।
ये ऐसे लोग हैं जिनको अपने परिवार की आने वाली पीढ़ियों की चिंता है।
रिपीट हो रही सरकार, रिपीट हो रही।
मुस्लिम आरक्षण संविधान विरोधी है।
2024 के सेमीफाइनल का दिन अब बेहद करीब है। सबके अपने अपने दावे और वादे हैं। अब देखना होगा कि 3 दिसंबर को 5 राज्यों की जनता किसका नंबर लगाने जा रही है।
राजस्थान कह रहा है, जादूगर जी कौन ही मिले वोट जी।
इस बार जनता जादूगर बनकर कांग्रेस सरकार को गायब कर लेने वाली है और 3 दिसंबर को भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है।
कांग्रेस की सरकार दोबारा राजस्थान में बनेगी ताकि आपकी तरक्की होती जाए।
मध्य प्रदेश की जनता आज भारतीय जनता पार्टी को अच्छी तरह पहचान रही है और तैयारी हो गई है बीजेपी को विदा करने की।
इस बीच बीजेपी हिंदुत्व और भ्रष्टाचार के मुद्दे पर कांग्रेस को घेर रही है। हमले की जिम्मेदारी भी सीधे प्रधानमंत्री मोदी ने संभाली है।
अब तो कांग्रेस के काले कारनामों की लाल डायरी के पन्ने खुलने लगे हैं।
और लाल डायरी, कौन सी लाल डायरी? ईडी इनके पास, इनकम टैक्स इनके पास, अगर लाल डायरी इनके पास है तो उस पर कार्रवाई क्या की?
कांग्रेस और उसके साथी सनातन को खत्म करने का ऐलान कर रहे हैं।
समाज को पोलराइज कर रहे हैं, धार्मिक भावनाओं से खेल रहे हैं। क्या प्रधानमंत्री को ये सूट करता है?
सनातन पर कांग्रेस को घेरने के बाद प्रधानमंत्री ने अब अयोध्या और काशी के बाद मथुरा का भी रुख कर लिया है। प्रधानमंत्री मोदी ब्रजरज उत्सव में शामिल हुए तो विपक्ष को इसमें सियासी गेम प्लान नजर आने लगा।
वो दिन दूर नहीं जब ब्रज क्षेत्र में भी भगवान के दर्शन और भी दिव्यता के साथ होंगे।
उधर तेलंगाना में एक बार फिर अकबरुद्दीन ओवैसी ने चुनाव सभा के मंच से ध्रुवीकरण वाली धमकी दे डाली।
बड़े आके ठहरे, पांच मिनट अभी बोलूंगा, बोलूंगा पांच मिनट। कोई माय का लाल पैदा नहीं हुआ मुझे रोकने के लिए। इशारा कर दिया तो दौड़ना पड़ेगा।
लाख टके का सवाल यह है कि 5 राज्यों का किला कौन फतह करने वाला है, क्योंकि चुनाव के नतीजों का सीधा असर 2024 से पहले तमाम राजनीतिक पार्टियों की तैयारी और रणनीति पर पड़ेगा।
तो आज हमारे साथ कौन कौन मेहमान है, लेकिन उससे पहले आज हमारे मुद्दे क्या क्या हैं, इस डिबेट के मुद्दे क्या क्या हैं। सनातन पर सियासी संग्राम, मिशन पर भड़काऊ भाईजान और करप्शन पर तीसरा, करप्शन पर पॉलिटिकल टेंशन। आज के ये तीन बड़े मुद्दे हैं, इस विषय पर हम चर्चा करेंगे। तो ये है डिबेट के बड़े मुद्दे आज तीन। और अब मेहमान कौन कौन है मेरे साथ है शहजाद पूनावाला, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता, प्रोफेसर संगीत रागी, राजनीतिक विश्लेषक, कुलदीप कुमार है विधायक आम आदमी पार्टी के, प्रवक्ता है आम आदमी पार्टी के। मेरे साथ राजकुमार भाटी जी हैं प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के। मेरे साथ विवेक श्रीवास्तव है लेफ्ट के आइडियोलॉग। तो जोरदार तालियों से अभिनंदन है आपका और जनता जनार्दन आपका स्वागत है आपका इस आज की चर्चा की शुरुआत जब मैं करने जा रहा हूं तो मेरा पहला सवाल यही है और मैं 50-50 सेकंड का मौका आप सबको देख, देना चाहता हूं और शुरुआत विवेक श्रीवास्तव आपसे करता हूं। 50 सेकंड में मैं आपसे जानना चाहता हूं, 3 दिसंबर किसका नंबर, क्या आपको लगता है 2024 के लिए यह चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है? 50 सेकंड्स।
पांचों राज्यों में भाजपा नहीं आने वाली है, सेक्युलर दल आएंगे, सरकारें बनाएंगे। चाहे ये किसी को मूर्खों का सरदार कहें, गलत भाषा का प्रयोग करें, मथुरा में जाकर के इलेक्शन कमीशन के डायरेक्टर्स के बावजूद प्रधानमंत्री ने क्या एग्जाम्पल सेट किया, पांच बजे खत्म हो रहा है और बॉर्डर क्रॉस करके गए और सभा कर रहे हैं। ये वो रोल मॉडल है जो देश को दिखाया जा रहा है। मैं एक हमारे पड़ोसी देश का एक एग्जाम्पल दूंगा। कई सालों पहले एक चुनाव के अंदर इमरान खान का स्टेज टूट गया, गर्दन टूट गई, हॉस्पिटलाइज हो गया। तो नवाज शरीफ ने कहा यह मेरा विपक्षी है, लेकिन क्योंकि इसने चोट खाई है मैं भी पंद्रह दिन तक कैंपेन नहीं करूंगा और फिर भी जीतूंगा।
पता नहीं पाकिस्तान से क्यों सीखते हैं आप लोग।
इसको कहते हैं रोल मॉडल, इसको कहते हैं रोल मॉडल।
जी ठीक, आपका रोल मॉडल इमरान खान और नवाज शरीफ होगा, लेकिन इस देश का नहीं है शायद।
नहीं नहीं वो नहीं, मैंने एक एग्जाम्पल दिया
ठीक है, लेकिन आपने अपने विषय को रखा, आपने 55 सेकंड लिए।
जी।
शहजाद पूनावाला बॉर्डर क्रॉस कर लिया, उत, राजस्थान से बॉर्डर क्रॉस करके आ, उत्तर प्रदेश आ गए, बिहांके बिहारी के मंदिर चले गए। लेफ्ट लाल है, मतलब गुस्से में लाल है।
देखिए, जब इनकी बंगाल में सरकार हुआ करती थी एक समय पर, तो वहाँ से बांग्लादेशी बॉर्डर क्रॉस करके आते थे, तब ये लाल नहीं होते थे। पर अब आज प्रधानमंत्री यदि कृष्ण जन्मभूमि जाते हैं मथुरा में संत मीरा के जन्मोत्सव के लिए, तो उसके लिए उनको लाल लाल होना है। इसीलिए ये लोग जेएनयू के कैंपस तक ही आज स्थित हो चुके हैं और बाकी कहीं पर भी इनकी सरकार नहीं है। पर देखिए, आपने पूछा तीन दिसंबर को क्या होगा। तीन दिसंबर भाजपा का नंबर, बाकी सब रॉन्ग नंबर, और जादूगर राजस्थान से लेकर chhattisgarh के सौदागर सब छू मंतर। ये इसलिए होने वाला है क्योंकि देखिए, पांच राज्यों में से एक राज्य में हमारी सरकार है मध्य प्रदेश, और मैं एक जिम्मेदार प्रवक्ता होने के नाते आपको बताना चाहता हूं, पचास वर्ष तक कांग्रेस की सरकार रही, दो हज़ार तीन तक मध्य प्रदेश में बीमारू राज्य बना दिया, नक्सल युक्त बना दिया, डाकू युक्त बना दिया, सीमी युक्त बना दिया, गड्ढे युक्त बना दिया, बिजली मुक्त बना दिया। और हमारी सरकार जो अठारह वर्ष से चल रही है, वहां पर हमने नक्सल मुक्त, डाकू मुक्त, सीमी मुक्त, बिजली युक्त, वहां पर सड़कें जो थी साठ हजार थी, आज पांच लाख किलोमीटर हो चुकी है।
जी जी 50 सेकंड हो गए
Madhya Pradesh नंबर वन एक्सपोर्ट में हो चुका है। ये मेरा रिपोर्ट कार्ड, पर इनसे पूछे कि अपना अपना रिपोर्ट कार्ड बताएंगे। इनकी यहाँ पर लूट झूठ फूट की सरकार चली है, राजस्थान में ऐसी लूट मची है, सुन लीजिए। रेड डायरी तो एक बात है, वहां पर जल जीवन घोटाला, पेपर, युवाओं के पेपर लीक घोटाला, वहां पर जो है माइनिंग घोटाला।
सर, हो गया, हो गया
और मैं केवल इतना कहूंगा, देखिए समाप्त करता हूं, महादेव के नाम को भी नहीं छोड़ा, गोबर और गोठान के बाद महादेव के नाम पर भी लूटा। और अगर ये बात मानते नहीं तो ये लोग साथ में मिलकर लड़ते, परंतु ये भी chhattisgarh में खिलाफ लड़ रहे हैं और वहां पर गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं, ये भी खिलाफ लड़ रहे हैं।
नहीं नहीं, आप रैप सॉन्ग्स लिखा करो, ज्यादा बेहतर है।
Madhya Pradesh में तो, Madhya Pradesh में तो अखिलेश जी कह रहे हैं कि कांग्रेस चालू पार्टी है, कांग्रेस
आप, आप नहीं नहीं, आप तुकबंदी करिए।
सर, आपकी बारी नहीं है ना।
धोखेबाज है, कांग्रेस चालू पार्टी है, इनका एक्सरे कराओ, ये
नहीं नहीं भाई, इनका टाइम भी कम था।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
धोखेबाज है, ये खुद इनके सहयोगी कह रहे हैं। तो मुझे लगता है कि लूट झूठ फूट की सरकार है और इसलिए कांग्रेस का नंबर गया, भाजपा का नंबर आया।
मुझे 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 समाजवादी पार्टी के पास जाना पड़ेगा। सब मैं समाजवादी पार्टी के पास जा रहा हूं। आप चुनाव से पहले आप लोग इंडिया अलायंस थे, उसके बीच में पीडीए आ गया। क्या आपको लगता है इस चुनाव ने आपको भी बहुत कुछ सिखा दिया है?
नहीं, चुनाव, ये बात आपकी सही है, चुनाव सिखाते हैं, बहुत कुछ सिखाते हैं और हर किसी को सिखाते हैं, प्रत्याशियों को भी सिखाते हैं, मतदाताओं को भी सिखाते हैं, पार्टियों को भी सिखाते हैं।
जी।
और Madhya Pradesh में जो हम उम्मीद कर रहे थे उसके उलट कांग्रेस का व्यवहार रहा, इसमें भी कोई संदेह नहीं है। और वहाँ हम अलग लड़ रहे हैं, कांग्रेस से अलग लड़े। लेकिन दो बात मैं कहना चाहता हूँ। एक तो आपका शो जो मुख्य है वो कि 3 दिसंबर को क्या होगा। 3 दिसंबर के कुछ जो इंडिकेशंस बीजेपी की तरफ से आ रहे हैं उससे ऐसा लगता है कि बीजेपी हार रही है, बीजेपी के हाथ से राज्य निकल रहे हैं।
अच्छा, कौन कौन से?
जैसे कि अब मैं कई शो में शामिल हुआ, आपके शो में भी रहे होंगे कोई ना कोई, क्योंकि उस समय हम आ नहीं रहे थे।
जी जी जी।
तो जब बीजेपी के प्रवक्ताओं से कहा जाता था कि इन विधानसभा चुनावों को सेमीफाइनल माने क्या, तो तुरंत खंडन करते थे, नहीं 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 नहीं, ये सेमीफाइनल नहीं है। इस, ये इस बात का इंडिकेशन है कि इन्हें लग रहा है कि हम विधानसभा हारेंगे, अगर हम सेमीफाइनल बता देंगे तो फिर लोकसभा में भी हार तय हो जाएगी। नंबर एक बात। दूसरे, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी और खासतौर से हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी, उनकी भाषा का स्तर गिरा और उनके भाषणों में बौखलाहट दिखाई दी। इस देश में प्रधानमंत्री के स्तर के किसी व्यक्ति ने ऐसी हल्की भाषा कभी नहीं बोली कि विपक्ष के नेता को मूर्खों का सरदार कहा हो या ये कहा हो वोटर से ऐसे बटन दबाना।
पर नाम तो लिया नहीं था मोदी जी ने किसी का, नाम तो नहीं लिया था मोदी जी ने।
जी बेशक नाम ना लिया हो, लेकिन मूर्खों का सरदार तो कहा।
किसको?
मूर्खों, हमें इस पे आपत्ति नहीं, किसके लिए कहा, हमें इस बात पे आपत्ति है कि प्रधानमंत्री मूर्खों का सरदार जैसी भाषा बोले।
जी ये
दूसरे, दूसरे उन्होंने ये कहा रैली में, रैली में भाषण देते हुए ये कहा ऐसे बटन दबाना ईवीएम का जैसे इनको फांसी दे रहे हो। ये गांधी का देश है, ये गोडसे का देश नहीं है। यहाँ फांसी नहीं चलेगी, यहाँ गोली नहीं चलेगी, यहाँ शालीन भाषा चलेगी, लोकतंत्र चलेगा। आप हम हम आपके विपक्षी हैं, अलग बात है, लेकिन हम शालीन भाषा में तथ्य के साथ रखेंगे।
आप जी ठीक ठीक प्रोफेसर, प्रोफेसर आप, आपने भी अपने वक्त से ऊपर ही टाइम लिया। प्रोफेसर रागी, देखिए भाषा की मर्यादा के अगर टूटने की बात होगी तो बहुत सी बातें होंगी, लेकिन 3 दिसंबर किसका नंबर जो विषय है?
देखिए
और मूर्खों का सरदार पे आपत्ति है विपक्ष को।
देखिए 3 दिसंबर तो सारे मतपेटी में बंद हो चुके हैं और चाहे ये कहें वो कहें, सबका सब आकलन है, क्योंकि हमको पता है कि सेफोलॉजिस्टों को बहुत बार जो है वो बड़ा धूल चाटनी पड़ी है। रही बात भाषा की, तो जब अमित शाह और प्रधानमंत्री जब उत्तर प्रदेश में चुनाव चुनाव के अभियान लड़ रहे थे, यही समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव जी ने क्या प्रधानमंत्री के लिए भाषा प्रयोग किया था? दो गुजराती गधों शब्द का प्रयोग किया था। ये लोग भाषा सिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री के लिए चौकीदार चोर है, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं कहा था, किसी और ने नहीं कहा था। इस प्रकार की भाषा आप अपने प्रधानमंत्री के लिए, कांग्रेस पार्टी के युवराज और उनके सबसे बड़े नेता rahul gandhi जी कहते थे तू तू, ये मैं आप कोई भी, आप सब बच्चे हैं, हम तो यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, आप लोग कोई भी गूगल करके आप देख लीजिएगा। हम अपने से बड़ों के प्रति इस प्रकार के असंस्कारित भाषा का प्रयोग नहीं करते हैं। एक उम्र की भी हमारी सीमा होती है। और प्रधानमंत्री का पद, हम भाटी जी को चाहे कुछ भी हो जाए, मैं तू तड़ाका नहीं कर सकता।
जी
इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि हमसे हम बड़े हैं ये, और बड़े का हमारे भारत की परंपरा में, भारत के सांस्कृतिक मर्यादा में इसकी कोई जगह नहीं है। लेकिन वो सारी मर्यादाएं तोड़ करके rahul gandhi जी ने इसका प्रयोग किया।
जी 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 जी
मुझे ऐसा लगता है कि जो राजनीति की जो गिरावट है और जो प्रतिद्वंदिता होनी चाहिए थी, उसकी जगह जो वैमनस्यता है, इसका सूत्रपात श्रीमती सोनिया गांधी जी ने उसी समय रख दिया था जब एक चुने हुए मुख्यमंत्री के लिए उन्होंने मौत का सौदागर शब्द का प्रयोग किया था।
ठीक है sir, you made your point. Okay जी कुलदीप, कुलदीप जी, क्या आपको लगता है कि 3 दिसंबर किसी का भी नंबर आए लेकिन आम आदमी पार्टी का नंबर तो नहीं आने वाला इन तीन, इन पांचों में से किसी राज्य के अंदर?
देखिए, 3 दिसंबर तो जो नंबर है जनता का नंबर है, जनता तय कर चुकी है कि उसे किसको लेके आना है। और जो सरकारें वहाँ रही हैं, चाहे Madhya Pradesh में रही हों और राज्यों में रही हों, उन्होंने जनता को धोखा दिया।
बिल्कुल सही।
आम आदमी पार्टी स्पष्ट करती है, आम आदमी पार्टी हमेशा युवाओं की बात करती है, बिजली की बात करती है, पानी की बात करती है, शिक्षा की बात करती है। हम यह जाति धर्म के नाम पे लड़ाई लड़ाने वाले लोग नहीं है। हम तो गारंटी देते हैं और जो हम गारंटी देते हैं वो गारंटी को पूरी करते हैं। जो गारंटी हमने दिल्ली में दी उस गारंटी को पूरा किया। हमने दिल्ली के लोगों से कहा हम आपको बिजली देंगे, लोगों को बिजली दी। हमने पंजाब के लोगों से कहा आपको बिजली देंगे, हमने बिजली दी। हमने पानी की बात करी, हमने अच्छे स्कूल की बात करी, अच्छे अस्पताल की बात करी, अच्छे मोहल्ला क्लिनिक की बात करी, और वही गारंटी अब हम पहली बार चुनाव लड़ने के लिए Madhya Pradesh, राजस्थान और chhattisgarh.
और गारंटी तो मोदी जी भी दे रहे हैं कि भ्रष्टाचारियों को छोड़ेंगे नहीं, एक एक करके सबको जेल भेज देंगे।
मोदी जी नहीं नहीं अमीश भाई, मोदी जी देते हैं जुमला, 15 लाख का जुमला, 2 करोड़ रोजगार का जुमला, और मिला किसी को नहीं आज तक। बताओ किसको मिला? मोदी जुमला दिया, अगर उन्होंने सच्चाई कही होती तो लोग उनके साथ होते। उन्होंने केवल जुमला दिया है तो मोदी जी जुमले देते हैं, अरविंद केजरीवाल गारंटी देते हैं और जो गारंटी देते हैं उस गारंटी को पूरी करते हैं, चाहे वो दिल्ली हो चाहे पंजाब हो।
जी जी शहजाद। जी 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 शहजाद शहजाद।
तो इसलिए 3 दिसंबर को मुझे लगता है कि वहां की जनता जरूर आम आदमी पार्टी भरोसा करेगी, जहां जहां हमारे उम्मीदवार लड़ रहे हैं उनका सपोर्ट करेगी, क्योंकि हम लोग विकास की राजनीति करते हैं, काम की राजनीति करते हैं।
शहजाद पूनावाला रिप्लाई।
आ, इन्होंने वन पे वन फ्री की गारंटी भी दी थी क्या? इन्होंने तो गारंटी दी थी कि महिलाओं से पूछ के शराब के ठेके खोलेंगे, पंजाब को नशा मुक्त बनाएंगे, दिल्ली को नशा मुक्त बनाएंगे, दिल्ली को नशा युक्त बना दिया और प्रदूषण मुक्त बना दिया, नशा मुक्त और प्रदूषण मुक्त बना दिया।
उत्तर प्रदेश शराब बिकती नहीं है, हरियाणा में शराब बिकती नहीं है, उत्तर प्रदेश हरियाणा में शराब नहीं बिकती है, मध्य प्रदेश शराब नहीं बिकती है।
आप बीच में बोल रहे हैं। अमीश जी मैंने इनके बीच में नहीं बोला, अमीश जी, अमीश जी मैंने इनके बीच में
मध्य प्रदेश में शहजाद जी की सरकार है, बता दे शराब बिकती है नहीं बिकती
आप
नहीं बोला,
है?
आपके बीच में नहीं बोले,
नहीं,
अमीश जी मैंने एक भी
उन्होंने
मध्य प्रदेश सरकार
शब्द इनके बीच में नहीं
अपनी टर्न का वेट
है इनकी।
बोला, अमीश जी मैंने इनके बीच में
करा, उन्होंने विरोधियों को भी सुना।
ये 3 पे 3 फ्री दे देते हैं मध्य प्रदेश में, ये तो कह रहे हैं ऐसी पियो के मर जाओ घर जाके।
एक भी शब्द नहीं बोला। अमीश जी, अमीश जी क्या तरीका है?
सर
अमीश जी वन
ये तो गुजरात में ऐसी
सर एक सेकंड, तीस सेकंड, तीस
वर्सेस मैनी है,
देते हैं जब शराब बंदी है और लोग पी के मर जाएं।
सेकंड सुन लीजिए ना।
अमीश भाई।
अच्छा ठीक है, तीस सेकंड सुन लीजिए, तीस सेकंड।
इनकी तो ऐसी गारंटी है और ऐसी सेमीफाइनल है, कांग्रेस तो इनको सेमीफाइनल खेलने ही नहीं दे रही है और कांग्रेस इनकी गारंटी नहीं ले रही है, ना ये कांग्रेस की गारंटी ले पा रहे। अच्छा चलिए आते हैं मेन मुद्दे पर। देखिए अभी इन्होंने कहा कि भाषा की मर्यादा, मैं हमेशा मुझे अच्छा लगता है कि जब भाटी जी मेरे साथ होते हैं डिबेट में, ये एक बहुत ही अनुभवी व्यक्ति है। भाटी जी आप उस समय पर मेरे से ज़्यादा एक्टिव रहे होंगे। वाजपेयी जी को सदन के पटल पर सोनिया गांधी ने गद्दार कहा था, वहां पर दूर दूर तक मोदी जी तो थे भी नहीं। उस समय पर आपने विरोध किया था क्या? जब कहा था एक शेरनी सौ लंगूर, और सौ लंगूर में कौन थे? लोहिया, जेपी, मुलायम सिंह यादव, कांग्रेस के जो भी विरोधी दल थे, बीजेपी के बड़े नेता, वाजपेयी जी, आडवाणी जी, सौ लंगूर कहा था, तब आप कहां थे? और मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं, आप मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए।
सौ लंगूर चिकमंगलूर, चिकमंगलूर जब कहा,
हाँ, चिकमंगलूर, चिकमंगलूर,
अरे भाई छोड़ो अखिलेश। कांग्रेस पार्टी को कहना चाहता हूँ, अपने चिरकुट, अपने चिरकुट, अपने चिरकुट नेताओं।
अखिलेश जी कह रहे चिरकुट नेता कांग्रेसियों को, वो कह रहे अखिलेश अखिलेश, ये कौन सी भाषा की मर्यादा है जरा ये भी बता दीजिए।
पर वो उनका पर्सनल मैटर है, वो वो उनका पर्सनल मैटर है,
और नहीं
सर आपका क्या लेना देना है?
मतलब वो उनका कांग्रेस के साथ मैटर है।
नहीं पर्सनल मैटर नहीं है,
जी जी
आप अपनी बात करिए ना, ये अपनी बात करें।
बात शब्दों की, अरे मैं अपनी कर रहा हूं भाई, आपका तो स्टेक ही नहीं है, आपका तो
नहीं नहीं, आप अपनी बात करिए।
नहीं, क्यों नहीं स्टेक है भाई,
स्टेक ही नहीं है भाई, इनकी तो पार्टी नहीं है ना
इनको
क्यों नहीं स्टेक है?
राजस्थान में, ना chhattisgarh में, ना तेलंगाना में, ना ना मध्य प्रदेश में, इनकी पार्टी नहीं है।
इनको, इनके पास खुद के कामों के लिए बोलने के लिए कुछ नहीं है।
इनकी पार्टी जेएनयू के कैंटीन के अलावा कहीं नहीं है।
आपके पास नहीं नहीं, सुन
ए, एक
इनकी पार्टी
लीजिए, हमारी पार्टी,
एक एक
कहां है? अच्छा इनकी एक कॉमरेड थी, वो
देखिए सुनिए, अरे सुनिए
विवेक
कॉमरेड भी
सुनिए
विवेक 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 जी को
छोड़कर आ चुकी है जम्मू
सुनिए सुनिए,
तीस सेकंड मौका दीजिए,
कश्मीर से, इनकी एक जम्मू कश्मीर की
अब मेरी बारी, अब मेरी बारी
विवेक जी को तीस सेकंड दो।
शैला राशिद कॉमरेड भी छोड़ चुकी है।
शहजाद भाई, शहजाद
और सुन लीजिए आखिरी
देखिए सुन लीजिए, अब मेरी बात
जी, शहजाद जी,
बात, आखिरी बात,
सुन लीजिए, देखिए अब मेरी,
जी शहजाद जी तीस सेकंड, तीस सेकंड
ए भाई
अब
दे दीजिए।
ऐसे
तीस सेकंड मेरे,
इन
थोड़ी होता है, मेरी आखिरी बात समाप्त होने दो, उसके बाद
नहीं नहीं नहीं, अरे सुन लीजिए, आप बात फिर कर लेना।
आपका हुआ, मैं आपको आगे मौका देता हूं ना।
देखिए भाई,
विवेक, विवेक तीस सेकंड,
एक लास्ट बात है सर,
ये ये मैं तीस सेकंड,
मैं आपको आ रहा हूं,
एक
ये ये रूलिंग पार्टी के प्रवक्ता हैं, इनके पार्टी की सरकार है केंद्र में, इनको रोल मॉडल होना चाहिए, इनको खुले में बोलना चाहिए मैं भाजपा से हूं, ये मेरी सरकार है, ये मेरे काम है।
वापस आ रहा हूं आपके पास।
लेकिन ये क्या बात कर रहे हैं?
मैंने वही गिनाया, पहला पहली चीज गिनाई कि नहीं गिनाई, पहली चीज गिनाई कि नहीं गिनाई?
ये कह रहे हैं मेरा कोई काम नहीं, ये आम आदमी पार्टी में कमी, वो समाजवादी में कमी, ये लेफ्ट में कमी, ये कांग्रेस में कमी, ये लड़ रहे हैं, वो मिल रहे हैं, आपने क्या किया?
चलिए अब अमीश जी, अमीश जी तीस सेकंड हो गए, अमीश जी तीस सेकंड हो गए।
जी जी, अब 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 सुन ले, सुन ले, सुन लेते, सुन लेते शहजाद, शहजाद
क्या है आपकी उपलब्धि?
अमीश जी पांच राज्यों में जहां पर हमारी सरकार है, मैंने तो उसके काम गिनवा दिए, परंतु जो बाकी राज्यों में इनकी सरकारें हैं, राजस्थान के काम हम नहीं पूछेंगे क्या?
से।
राजस्थान में नहीं पूछेंगे पेपर लीक क्यों है? राजस्थान में ये नहीं पूछेंगे महिला उत्पीड़न में नंबर वन क्यों है? chhattisgarh में नहीं पूछेंगे इतना घोटाला क्यों हुआ? गोबर में भी घोटाला, गोठान में भी घोटाला, भर्ती में घोटाला। परंतु मेरा सवाल इनसे ही है, देखिए इन्होंने क्या कहा अभी, इन्होंने कहा कि ईवीएम दबाकर फांसी की सजा देनी है, वैसे ईवीएम दबाना है, ये क्यों बोला? भाटी जी अगर पीएफआई की मार्च निकाली जाती है राजस्थान में और हिंदू यात्राओं को रोक लगाई जाती है तो ऐसे पीएफआई के आतंकवादियों को फांसी की सजा देने के लिए ही हम वोट देंगे। पेपर लीक माफिया जो जिन्होंने 70 लाख युवाओं के भविष्य को तार तार किया है, उनको फांसी की सजा ही हम देंगे, और जो महिलाओं का उत्पीड़न करेंगे उनको फांसी की सजा ही हम देंगे।
लेकिन लेकिन एक एक शहजाद पूनावाला
तो ब्रजभूषण को कब दोगे?
इसलिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार होगी,
एक सेकंड शहजाद पूनावाला, लेकिन
ब्रजभूषण को कब दोगे ये सजा?
इसलिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार
आप पर आरोप
अमीश
होगी।
है, लेकिन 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 एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
भाई, ब्रजभूषण सिंह को सजा कब मिलेगी?
अच्छा, इनको
जिसके खिलाफ महिला पहलवान
एक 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 आरोप
बड़ा, इनको बड़ी, इनको
बैठी हुई थी,
एक आरोप।
बड़ी बात करनी है ना।
उनको कब मिलेगी जो मोदी जी के साथ मन साझा करते हैं?
मैं राजकुमार भाटी
आ, नहीं नहीं, इनसे पूछिए, इनसे
ब्रजभूषण सिंह को सजा कब मिलेगी
राजकुमार भाटी के पास चलता हूं।
पूछिए।
बताइए आप, गारंटी दीजिए,
हम्म,
सर सर ठीक है
गारंटी दीजिए लोगों को आज। ब्रजभूषण सिंह को सजा कब मिलेगी ये गारंटी देके बताएं, जिनके खिलाफ देश की महिला पहलवान बैठी हुई थी।
बहुत अच्छा सवाल है, मैं जवाब देता हूं, मैं अब जवाब देता
ठीक है, ये
बताइए, जवाब दीजिए।
हूं, मैं अब जवाब देता हूं।
ये जी, इसका इसका सवाल आगे, जवाब आगे दीजिएगा। लेकिन राजकुमार भाटी, बीजेपी पे आरोप लग रहा है कि वो हर चुनाव की तरह इस चुनाव में भी कम्युनल कार्ड खेल रही है। प्रधानमंत्री मोदी पे आरोप लग रहा है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी पे आरोप लग रहा है, शहजाद पूनावाला पे भी आरोप लग रहा है कि इन्होंने ट्वीट कर दिया, कन्हैयालाल साहू की वो आ, की संकेतिक वो मशीन जिसके अंदर खून के धब्बे थे और बोला कि देखिए इसका अब आप लोगों को बदला लेना है जब आप वोट डालने जाएंगे। क्या आपको लगता है ये बीजेपी का सेट पैटर्न है या फिर ये विपक्ष को फंसाने की एक रणनीति होती है, क्योंकि आप लोग भी अक्सर गलती कर जाते हैं?
ये माननीय मोदी जी का सिद्धहस्त फार्मूला है, उनका आदतन फार्मूला है सिद्धहस्त, कि वो जब भी चुनाव का जो मत, हाँ, प्रचार खत्म होता है जिस समय पाँच बजे चुनाव आचार संहिता लागू हो जाती है एक दिन पहले, कि अब कोई प्रचार नहीं करेगा।
क्या फॉर्मूला है? सिद्धहस्त, जी जी जी, यानी फिक्स्ड फॉर्मूला है।
प्रचार न करने का मतलब होता है पार्टी का सिंबल, पार्टी का कैंडिडेट, पार्टी के चुनाव चिन्ह, पार्टी का कोई नेता सार्वजनिक रूप से न दिखाई दे। मोदी जी तुरंत हर चुनाव में, ऐसा नहीं इसी चुनाव में हुआ है, और अब तो इतने हैबिचुअल हो गए हैं वो कि हम आपत्ति भी नहीं करते, क्योंकि उनकी आदत है, वो करते हैं। हर चुनाव के बाद किसी न किसी किसी न किसी मंदिर में पहुंच जाते हैं, मूर्ति के सामने ध्यान लगा के बैठ जाते हैं, तिलक लगा के चौड़ा सा, और सारे चैनल जो चैनल हैं उनके समर्थक शहजाद भाई चैनल कैमरा ले लेके पहले ही पहुंच जाते हैं, क्योंकि सेट होता है प्रोग्राम, और फिर वो से बारह घंटे तक चैनल दिखाते रहते हैं।
किस चीज के हैबिचुअल हो गए?
ये आचार संहिता का उल्लंघन है, ये संचार साधनों का दुरुपयोग है, और ये कानून को अंगूठा दिखाना है कि मैं तो इस तरह कानून तोड़ूंगा, तुम मेरा बिगाड़ो, क्या बिगाड़ोगे।
उल्लंघन। एक वाक्य, एक वाक्य, एक वाक्य केवल,
तो एक तो एक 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 मिनट, एक मिनट, दो, दो बातों का जवाब और दे दूं।
एक वाक्य केवल। ठीक ठीक। हाँ, आप बोल लीजिए उसके बाद।
एक तो शहजाद भाई ने गिनवाई गलतियां किसने किस किस के लिए क्या कहा। मैं ईमानदारी से ये मानता हूं कि हम किसी की कमियां गिनवा के अपनी कमियों को नहीं छिपा सकते, हमें पहले अपनी कमी दूर करनी चाहिए।
ये बहुत अच्छी बात बोली आपने।
मेरी कोई गलती है मैं तुरंत मानने को तैयार हूं, लेकिन जो आपने कहा कि गधा कहा था, गधा उनके लिए नहीं कहा था। मोदी जी देश के प्रधानमंत्री हैं, मैं उनका सम्मान करता हूं, मेरी पार्टी सम्मान करती है। गधा उनके लिए नहीं कहा था। ये स्टूडेंट बैठे हैं सारे, उस पर चेक करो गूगल पे, अभी गुजरात के गधे पूरी दुनिया में प्रसिद्ध हैं, देश में नहीं पूरी दुनिया में।
गुजरात में बहुत अच्छी नस्ल के गधे पाए जाते हैं, तो उसके लिए कहा था गुजरात के गधे सारे देश में
ठीक है ठीक है, अब आपने ओके ओके ओके। शहजाद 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 शहजाद,
ठीक है, ये बहुत
घूम रहे हैं।
मैं आऊँगा आपके आपके पास आ रहा हूं, आपके पास आ रहा हूं।
अच्छी बात है। तो उस लॉजिक से, उस लॉजिक से प्रधानमंत्री मोदी का बयान, एग्जैक्ट बयान मेरे पास वीडियो में चलाना नहीं चाहता, वेस्ट ऑफ टाइम है। उन्होंने कहा कांग्रेस के महाज्ञानी और फिर उन्होंने कहा मूर्खों के सरदार। तो इन्होंने कांग्रेस के महाज्ञानी क्यों rahul gandhi को नहीं समझा? मतलब rahul gandhi ने अपनी छवि ऐसी बना ली है कि कोई महाज्ञानी समझने को तैयार नहीं। प्रधानमंत्री ने कहा कांग्रेस के महाज्ञानी, परंतु इनके साथी भी कहते हैं यह महाज्ञानी हो ही नहीं सकता, यह मूर्खों का सरदार ही है। तो कैसे आप कह रहे हैं? देखिए सुन लीजिए, एक सेकंड, एक सेकंड सुनिए, मैं मैं
महामूर्खों का सरदार ही शब्द किया कहा था,
अरे आप एक पर्टिकुलर
आपको सुना दूं, महाज्ञानी सुना
मूर्खों का सरदार सुन
नेता के
दूं तो एक सेकंड, एक सेकंड, महाज्ञानी सुना दूं तो,
लो आप, मूर्खों का सरदार कहा था।
आपके बीच में नहीं बोले, तीस सेकंड दे दीजिए,
सुना दूं तो एक सेकंड, एक सेकंड, चुनौती दी है तो सुन लीजिए।
कल एक महाज्ञानी
नहीं नहीं, वो दूसरा कैप आप सुना रहे हो,
मेरे पास बाइट है।
नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, सुन
मैं मैं सुना देता, मैं भी सुना
कल एक
लीजिए,
देता हूं।
महाज्ञानी कांग्रेस के कह रहे थे कि भारत के पास, यहाँ के सब लोगों के पास made in China mobile phone होता है।
सुन लीजिए, मैं कभी झूठ नहीं बोलता, सुन लीजिए पूरा प्लीज। यही है,
एक महाज्ञानी कांग्रेस के कह रहे थे कि आप सबके पास made in China mobile phone होता है।
अभी सुन,
अरे मूर्खों के सरदार।
हो गया। अब उन्होंने तो कांग्रेस के महाज्ञानी बोला, इन्होंने क्यों मूर्खों का सरदार समझा rahul gandhi को?
ये कटाक्ष था ना, ये कटाक्ष था।
अब मुस्कुरा राजकुमार भाटी भी रहे हैं, मुस्कुरा कुलदीप जी भी रहे हैं।
पूछिए, क्योंकि इनके प्रवक्ता ने मंदबुद्धि कहा है, क्योंकि इनके प्रवक्ता ने चालू कहा है, इनके प्रवक्ता ने कहा एक धोखेबाज है।
मुझे केवल दस सेकंड, केवल दस सेकंड रुको, केवल केवल दस
अब सुन लीजिए, नहीं सर भारती जी
आ,
सेकंड।
मेरी बात हो जाने दीजिए, नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, मेरी बात नहीं, नहीं नहीं अमित जी ऐसे नहीं, उन्होंने लंबा बोला, मेरी बात हो जाए, मेरी बात हो जाने दीजिए।
ए, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, राजकुमार भाटी के बाद जी आपने बोला, आपने बोला, आपने बोला, आपने बोला, दस सेकंड, दस सेकंड, दस, दस सेकंड, दस सेकंड, देन आ रहा हूं रागी जब
देखिए ऐसे नहीं, देखिए एक एक करके। अब भाषा की बात कर रहे हैं तो कह रहे हैं गुजरात के गधे बहुत फेमस है, तो बताइए जब जया प्रदा जी के लिए आजम खान ने इनरवेयर को लेकर बोला था, उसका भी तर्क देंगे क्या? अबू आजमी ने जो महिलाओं को लेकर बोला था और शफीकुर रहमान बर्क ने जब हमने महिलाओं की एज, मैरिज एज 18 से 21 की थी, तो बहनें बेटियों सुनो क्या बोला था, उन्होंने बोला था यह आवारा है, उसके लिए क्या तर्क है आपका, बताइए आप मुझे।
जी जी अच्छा ठीक है, अब आप जवाब, अच्छा एक, एक, अच्छा अब आप, आप,
सुन लीजिए, लास्ट बात, लास्ट बात, लास्ट बात, लास्ट बात, एक
मैं
आप, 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 आपको मौका दे रहा हूं,
लास्ट बात अमित जी, लास्ट बात, लास्ट बात, प्लीज प्लीज
मैं पहले मैं पहले ही कह चुका हूं, किसी ने अगर गलत बोला है, चाहे वो मेरी पार्टी का
अब इनकी, इनकी, इनका बारी, इनकी बारी, इनकी बारी है।
क्या कार्रवाई हुई
गलत है तो गलत है, लेकिन लेकिन एक बात, हाँ हाँ हाँ,
अच्छा एक बात है, ये मूर्खों का सरदार वाले को आपने महाज्ञानी क्यों नहीं लिया? ये तो लॉजिकल बात है ना, मूर्खों का सरदार क्यों उठा लिया?
नहीं मैं मैं बताता हूं, मैं उसी का जवाब दे रहा हूं।
जी
वो है क्योंकि
जिसने किसी ने भाषा विज्ञान पढ़ा हो, शब्द की तीन शक्तियां होती हैं, अभिधा, व्यंजना, लक्षणा। शक्ति लक्षणा भी होती है, अर्थ जो लाक्षणिक होता है। अगर हम किसी को महाविद्वान कहते हैं, कई बार उसका अर्थ मूर्ख ही होता है, उसमें लाक्षणिक अर्थ लीजिए आप।
अरे आप, आप मुझे पता है आप कांग्रेस से बदला ले रहे हैं, लेकिन ऐसा बदला ना ले।
और फिर फिर सुनिए, नहीं फिर उसके बाद मूर्खों का सरदार भी बोला,
देखिए मुझे पता है कांग्रेस ने आपको, कांग्रेस ने आपको, कांग्रेस ने आपको इस बार चुभाया है, लेकिन इतना भी मत चुभाइए।
फिर फिर उसके बाद मूर्खों का सरदार भी बोला, अरे मूर्खों के सरदार
ठीक है, अच्छा आप देखिए प्रोफेसर आप पे समझा वो रहे हैं,
नहीं नहीं, मैं, मैं असल बात, मैं, मैं कई बार,
पर भाषा पे जो एक्सप्लेनेशन दिया है,
नहीं है ये, मैं हिंदी साहित्य का विद्यार्थी रहा हूं।
ये तस्वीर जानी चाहिए भाई।
बोलने
कटाक्ष है, कटाक्ष।
मैं, मैं कई बार ये बोला हूं कि राजनीति में व्यंग चलते हैं, अभिधा लक्षणा और व्यंगना हमको बिल्कुल प्रयोग करना चाहिए, लेकिन इस प्रकार की भाषा
दीजिए संगीत जी।
अच्छा इस, इस संदर्भ में क्या थी?
का प्रयोग।
आप प्रोफेसर हैं, वो दोनों तो नेता हैं, थोड़ी देर के लिए आप, आप अपना राजनीतिक पृष्ठभूमि को जरा पीछे करिए। इसमें क्या था? ये तारीफ थी या कान को उल्टा पकड़ना था, ये क्या था?
देखिए ये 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 व्यंजना की भाषा थी और सब कोई जानता है कि राहुल गांधी पर rahul gandhi पर प्रयोग किया हुआ था, इसमें कोई जाने।
यही मैं कह रहा हूं, बिल्कुल सही सही बात है।
अरे अब आप ये कोई चीजें होती है ना, एक हम लोग मैथमेटिक्स में पढ़ते थे स्वयं सिद्ध प्रमेय, तो जैसे ही प्रधानमंत्री जी ने कहा महामूर्खों का सरदार, तो वो स्वयं सिद्ध प्रमेय की तरह सारे जनता लोगों ने वैसे ही लिया है।
इति सिद्धम।
दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं जो महत्वपूर्ण बात है, देखिए मुझे लगता है कि जो 2024 का चुनाव था, उस माने आने वाला है, उसकी पटकथा एक तरीके से मथुरा से प्रधानमंत्री ने लिखना शुरू कर दिया है।
है अभी था नहीं। जी जी जी
और मैं इसलिए ऐसा कह रहा हूं कि कहीं ना कहीं जो ये संकल्प था हिंदू समाज का, हिंदू संतों का कि हम ये तीनों मंदिर मुक्त कराएंगे, तो काशी के काशी और मथुरा दोनों के मुक्ति के आंदोलन से जुड़े हुए जो लोग थे, प्रधानमंत्री जी ने वहां जाकर के कहा कि भगवान का विराट दिव्य दर्शन जो है आने वाले दिनों में आप देखेंगे, यानी कि मथुरा के उद्धार का रास्ता मुझे ना कहीं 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 ना कहीं लगता है कि उस वो प्रबल होगी, बलवती होगी।
ठीक है।
और 2000 चुनाव 2024 में जो है इस तक मुझे लगता है कि उससे पहले इसका शुरू हो जाए।
पब्लिक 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 के सवाल, पब्लिक के सवाल, कोई सवाल इसके ऊपर जो 2024 के चुनाव की बात करी उस पर आप लोग सवाल अपने तैयार रखिए, मैं आ रहा हूं आपके पास। ये जो अभी प्रोफेसर रागी ने बात करी कुलदीप कुमार जी कि 24 का चुनाव का एजेंडा सेट हो गया है, जो प्रधानमंत्री मोदी की मथुरा विजिट थी उसको लेकर, उस विषय पर आपकी राय?
देखिए, प्रधानमंत्री जी का एजेंडा सेट है, उन्हें हिंदू मुसलमान चुनाव लड़ना है पूरे देश के अंदर। अरे आप काम पे चुनाव लड़िए, आपको बताइए 9 साल आपकी सरकार इस देश में रही है, 9 साल में आपने क्या काम किया?
वो हिंदू मुस्लिम नहीं है, वो हिंदू मुस्लिम नहीं है, वो हिंदू के मंदिर के उद्धार का है।
आपने युवाओं से कहा था, आपने युवाओं से कहा था आपको 2 करोड़ रोजगार देंगे, आपने कहा था 100 स्मार्ट सिटी बनाएंगे, आपने कहा था 40 रुपए लीटर डीजल पेट्रोल देंगे, उसका क्या रहा उसकी बात करो ना, उसका क्या रहा? आपने कहा था हर व्यक्ति को उसको घर देंगे, उसका क्या रहा? उन मुद्दों की बात करो, ऐसे मत भागो। और भाषा की बात कर रहे थे अभी, मैं पूछता हूं प्रधानमंत्री जी ने क्या कहा था जब पश्चिम बंगाल चुनाव था? उन्होंने कहा था एक महिला मुख्यमंत्री को दीदी ओ दीदी, किसको कहा था प्रधानमंत्री जी ने? वहां की मुख्यमंत्री को कहा था। तो यह भाषा की मर्यादा है। अनुराग ठाकुर जो केंद्रीय मंत्री है, उन्होंने उन्होंने क्या कहा था? गोली मारो सालों को। यह भाजपा की भाषा है।
ना ना, उन्होंने बोला था देश के गद्दारों को, उन्होंने कहा देश के गद्दारों को, पब्लिक ने बोला था दूसरी
गोली नहीं नहीं, गोली मारो सालों को, यह केंद्रीय मंत्री की, एक केंद्रीय
अमीश,
तरफ से। ना ना ना
मंत्री की भाषा थी गोली मारो सालों
अमीश जी,
ना, मिसकोट हो जाएगा इसलिए बोल रहा हूं मैं।
को, और खुले मन से उन्होंने कहा था।
ओके शहजाद, शहजाद रिस्पॉन्ड।
अमीश जी, अमीश जी, मैं बहुत,
प्रधानमंत्री ने कहा दीदी और दीदी, ऐसी भाषा का
मैं आऊंगा, मैं आ रहा हूं
मैं बहुत
प्रयोग
आपसे, आओ, आओ,
इंपॉर्टेंट
करते हैं
मैं आ रहा हूं, आ रहा
बात कर प्लीज
और उसके बाद भाषा की मर्यादा की बात करते हैं।
हूं शहजाद, शहजाद, फिर मैं विवेक जी आपके पास
तो भाजपा के लोगों ने इस देश में राजनीतिक शुचिता को खत्म
कुलदीप जी,
दस सेकंड, दस सेकंड।
करने का काम किया।
ठीक। इंडी अलायंस के नेता उदयनिधि स्टालिन जो इनके साथी है, उन पर एक शब्द नहीं बोलते, जिनके स्वप्न में श्री कृष्ण आते हैं, जिनको तीर्थ यात्रा भेजने का प्लान सूझता है, वो लोग एक शब्द नहीं बोलते। जब मां लक्ष्मी के बारे में, दिवाली के बाद मां लक्ष्मी के बारे में क्या बोला गया, रामचरितमानस के बारे में क्या बोला गया समाजवादी की पार्टी के द्वारा, हिंदू धर्म धोखा है ये बोला गया, हिंदू धर्म को एड्स के साथ तुलना की गई, हिंदू धर्म और राम जी काल्पनिक है ये कहा गया, ये कहा गया कि सनातन को समाप्त करना है एड्स की तरह है। तो ये सारे बातें सांप्रदायिक नहीं थे। और मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आज हम राजस्थान और पांच राज्यों की बात कर रहे हैं। राजस्थान एक लौता ऐसा राज्य है जहां पर इलेक्ट्रिसिटी का ऑर्डर देते वक्त एक सरकार कहती है रमजान में तो फुल बिजली मिलेगी, परंतु रामनवमी के लिए कोई ऐसी बात नहीं करते हैं। मुझे बताइए, पीएफआई की मार्च निकालने के लिए परमिशन मिलती है, परंतु हिंदुओं की जो यात्रा है, शोभा यात्रा है, हनुमान जयंती की यात्रा है, उस पर 144 लगाकर रोक लगा
नहीं, अब मैं
जी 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 जी,
दी जाती है। एक सेकेंड, इकबाल इकबाल की रोड
मैं काउंटर कर देता हूं।
दस सेकंड, दस second,
rage में हत्या होती है, उसको 50 लाख मुआवजा मिलता है, बहुत अच्छी बात है, परंतु जब साधु संतों को दौसा से लेकर हनुमानगढ़ तक मारा जाता है तो एक रुपया नहीं दिया जाता है और बलात्कारियों को बचाया जाता है।
okay, done done done, okay Vivek ji,
इस पर सवाल पूछते हैं तो ये
भाई सीधी सी बात है, सुन
Vivek ji, Vivek
कॉम्युनल नहीं लगता
लीजिए,
ji, then audience question.
उनको, इनको Communal नहीं लगता।
देखिए देखिए डेवलपमेंट कर नहीं पाए, 80 करोड़ लोगों को खाना खिलाना पड़ा,
Vivek ji, Vivek ji,
आप इसके खिलाफ है, आप इसके खिलाफ है।
तो वो देश, मेरे को बोलने दीजिए अब, वो देश जिसमें भोजन जैसी बेसिक नेसेसिटी के लिए सरकार जाए और बोले आओ खाना खा लो मरोगे नहीं, क्या वो डेवलपमेंट है?
अब आप मत बोलिए,
और फिर कह रहे हैं क्या प्रधानमंत्री पांच साल और मैं खिलाऊंगा जरूर आपको, इसका मतलब डेवलपमेंट नहीं हुई है। ये कह क्या रहे हैं अभी बैठ करके राजस्थान के बारे में क्या कह रहे हैं?
पर आप कह रहे डेवलपमेंट नहीं हुई है। एक सेकंड, पर देश पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है, फिच ने हमारी रेटिंग इंप्रूव कर दी है, आप कह रहे डेवलपमेंट नहीं है, डेवलपमेंट नहीं हुई है।
सुनिए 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 सर, नहीं नहीं आ, अरे सर इनके कहने से थोड़ी ना बनेगा। हंगर इंडेक्स में हम कहां पर हैं, इनसे पूछिए हंगर इंडेक्स में हम कहां पर हैं।
नहीं नहीं नहीं
दूसरी बात पे आ जाता हूं मैं, ये पूरी स्पीच में क्या कह रहे थे? कह रहे साहब हिंदू को कुछ नहीं मिला, मुसलमान को मिला, हिंदुओं को कुछ नहीं मिला, मुसलमान को मिला। कर क्या रहे हैं?
ये मैंने कहा, ये मैंने कहा,
ये कह रहे हैं पचासी परसेंट हिंदुओं को, चौदह परसेंट मुसलमानों से खतरा हो गया, मुगल आ जाएंगे, मुसलमान आ जाएंगे, उनकी आबादी बढ़ जाएगी, आप मारे जाएंगे, हम आपके चैंपियन हैं, बीजेपी का कॉपीराइट है हिंदुओं पर, हमें वोट दो। डेवलपमेंट हुई नहीं है।
इसका जवाब दें, इसका एक एक वाक्य, एक वाक्य, एक
और पहुंच गए मथुरा, पहुंच गए मथुरा, और इसलिए पहुंचे कि अब अयोध्या तो मैंने किसी तरह से बुना लिया साहब, वोट ले लिए, अब आगे क्या करूं, चलो अब कृष्ण जन्मभूमि करेंगे। अरे भाई कुछ कर लो देश के लिए, अगर गलती से आ गए हो।
एक सेकंड हो गया।
और पनौती शब्द पे बड़ा दर्द हुआ था, बड़ा दर्द हुआ था पनौती शब्द पे,
अब
मुझे लगता है,
दस सेकंड।
बहुत दर्द हुआ था पनौती शब्द पे।
मुझे लगता है भाषा भा, आप भा, भाषा की मर्यादा
आ, अब
नहीं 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 नहीं, मैं मर्यादा
को रखें।
एक वाक्य, केवल एक
जी
कर रहा हूं।
वाक्य, संगीत जी एक वाक्य।
जी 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 शहजाद, पंद्रह सेकंड, then audience.
मैं आपको आंकड़े, अभी आप आंकड़े, अभी आप आंकड़े चेक कर लीजिए, जहां पर 34 वर्ष बंगाल में इनकी सरकार रही, वहां पर मुसलमानों की स्थिति और गुजरात में मुसलमानों की स्थिति, हर आंकड़े में एजुकेशन से लेकर लोन तक, फाइनेंशियल इंक्लूजन तक मुसलमान और आम जनमानस की स्थिति गुजरात में बेहतर है।
मैं
और जहां 34 वर्ष इनकी सरकार और 13 साल अभी ममता दीदी की सरकार, वहां पर सबसे ज्यादा बुरी हालत है।
ये कंफ्यूज हैं, कभी कहते हैं सिर्फ हिंदुओं के लिए काम हुआ, अब कह रहे हैं मुसलमानों के लिए काम हुआ ही नहीं।
ऐसा क्यों बताइए भाई विवेक जी, मैंने आपके बीच में एक शब्द नहीं बोला यार, ये आप, आप इनको क्यों नहीं रोकते?
अरे भाई क्यों कंफ्यूज हो? तो आप एक चीज तो बोलिए ना सर, सर आप कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं, आप
मुझे तो रोक रहे थे लगातार भाई,
नहीं नहीं, उनको भी रोका मैं।
कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं भाई।
उनको बीच में रोकने बोलिए ना, बोलिए, रोकने बोलिए ना भाई,
पहले कह रहे थे मुसलमानों के लिए ही काम हुआ,
विवेक जी, विवेक जी,
ये क्या तरीका है भाई?
हिंदुओं के लिए कुछ नहीं हुआ।
ye desh hai hamara में रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के उस पार ये चर्चा आगे जारी रहेगी। आप देखते रहिए वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम ye desh hai hamara. ब्रेक के बाद एक्सपर्ट से सवाल पूछेंगे युवा।
चलिए हेमंत शर्मा बता दीजिए, हेमंत शर्मा बता दीजिए, नहीं है, क्यों लेके घूमते थे फिर?
कहा कि अरे भाई नहीं है करप्ट, नहीं है करप्ट, नहीं है करप्ट। अब बोलिए सोनिया गांधी करप्ट है कि नहीं है, अब बोलिए सोनिया गांधी करप्ट है कि नहीं है, क्योंकि कोर्ट ने इसको केस को रिजेक्ट कर दिया।
क्यों लेके घूमते थे बताइए? क्यों लेके घूमते थे वाटर स्कैम का घोटालेबाज? क्यों लेके घूमते थे बताइए?
बोलिए सोनिया करप्ट है कि नहीं।
क्यों लेके घूमते थे वाटर स्कैम घोटालेबाज?
वेलकम बैक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम ye desh hai hamara News18 पर।
सर ये 3 दिसंबर को जो रिजल्ट आने वाली है इलेक्शन की आएगी, जिसमें आ, मैं पार्टिकुलरली बोल रहा हूँ chhattisgarh में, तो अगर बीजेपी गवर्नमेंट वहाँ बनाती है अपनी गवर्नमेंट, तो वहाँ पे आ, स्टेट गवर्नमेंट के साथ साथ जो, जो कैपिटल है वहाँ पे भी यूनियन में भी दोनों की गवर्नमेंट रहेगी, तो बीजेपी गवर्नमेंट की क्या बीजेपी गवर्नमेंट की क्या स्टैंड है रिगार्डिंग दी जो नक्सल काफ़ी जो होते हैं खासकर बस्तर जैसे एरिया में, क्योंकि अब तो गवर्नमेंट जो है स्टेट में भी है और सेंट्रल में भी है,
सवाल क्या आपका?
हाँ
नहीं, अभी तो रिजल्ट नतीजा आएगा, आप तो बीजेपी को जिता रहे हैं
तो क्या?
नहीं तो ये मान के चले chhattisgarh में भी हमारी सरकार है, तो एक बार तालियां बजाइए इनके लिए कि chhattisgarh में भी हमारी सरकार है।
chhattisgarh के अंदर।
वोट वोट पड़ने से पहले पूछना चाहिए।
दूसरी बात ना, इस पर एक, एक वाक्य में जवाब दे दूं, एक वाक्य में देखिए, एक, हाँ मैं स्पेसिफिक, आपको शायद पता होगा भाई साहब, आप कौन से प्रदेश से हैं वैसे?
आ, ए, आ, आ, बस्तर पे उन्होंने बोला, नक्सल पे आपका कहना। जी जी
आप बिहार से हैं। तो आज जो है जब हमारी सरकार 2014 में आई, जितने नक्सल प्रभावित जिले थे उसमें 50% की गिरावट आई है और इंसिडेंट्स ऑफ टेरर में 70% की गिरावट आई है। और Madhya Pradesh जिसमें नक्सली होते थे वो नक्सल मुक्त हो चुका है। और उसी प्रकार से हम chhattisgarh को भी जो 2-3 जिले हैं जिसमें नक्सल प्रभावी है उनको भी नक्सल मुक्त करेंगे। और इसीलिए ईवीएम का बटन ऐसा दबाए कि जो भी आतंकवादी हो, चाहे जिहादी हो चाहे नक्सली हो, उसको फांसी की सजा मिले या उसको जेल में भेजा जाए।
हमें सभी पार्टी के प्रवक्ताओं को तर्कों के तथ्यों के आधार पर एक दूसरे की खूब आलोचना करनी चाहिए, कमियां बतानी चाहिए, लेकिन कोई ऐसी अफवाह नहीं उड़ानी चाहिए जिससे देश में धार्मिक और जातीय सांप्रदायिकता फैले, उन्माद फैले, आपस में दुश्मनी पैदा हो, शत्रुता पैदा हो। इन्होंने कहा कि रमजान में बिजली की व्यवस्था की थी सरकार ने, उसके बाद नहीं करते हैं रामनवमी पे। देखिए, सरकारें रिक्वायरमेंट के अनुसार व्यवस्था करती हैं। हमारा हिंदुओं का त्यौहार दिवाली होता है, प्रकाश का त्यौहार। हमेशा से सरकारों के निर्देश होते हैं दिवाली पे बिजली आनी चाहिए। होली पे हम रंग खेलते हैं, हमेशा सरकारों का आदेश होता है, किसी की भी सरकार रही हो, मेरी रही हो, कांग्रेस की रही हो, बीजेपी की रही हो, कि होली के दिन पानी की सप्लाई निरंतर पूरे दिन होती है, जो शहर में रहते हैं वो समझते होंगे। अब जो ये जो है, जो रमजान, रमजान शहरी होती है सुबह अंधेरे में, उन्हें सुबह लाइट की जरूरत पड़ती है। केवल ये निर्देश होता है कि शहरी के समय पर लाइट होनी चाहिए। रामनवमी तो दिन का त्यौहार है, दिन में जुलूस निकलते हैं। रामनवमी लाइट की क्या जरूरत है? जो ये, ये गुमराह कर रहे हैं, लोगों को बहका रहे हैं। ऐसा नहीं है किसी के त्यौहार से कोई रंजिश है या कोई नाराजगी है। जो जैसी रिक्वायरमेंट है, जहाँ लाइट की जरूरत है लाइट देंगे, जहाँ पानी की जरूरत है पानी देंगे।
एक छोटी सी टिप्पणी,
पहली बात तो ये। तो इन दोनों से आप इसका जवाब मांगना कि उज्जैन में महाकालेश्वर के मंदिर में बीजेपी सरकार ने कुछ मूर्तियां लगवाई थी वहाँ, उस मूर्तियों को स्थानीय जो मूर्तिकार थे उन्होंने टेंडर दिया, वो आठ आठ लाख में लगा रहे थे। बढ़िया मूर्ति जो बहुत प्रतिष्ठित हैं, एक गुजरात की कंपनी को आरएसएस का आदमी उसे ले आए, चालीस चालीस लाख रुपए में लगवाई और उसने सिंथेटिक की मूर्ति बना बना के लगा दी, पहली आंधी में सारी उड़ गई।
ठीक है, ओके ओके, जवाब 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 शहजाद, जवाब जवाब शहजाद।
तो ये ये धर्म के नाम पे भ्रष्टाचार महादेव को भी नहीं बख्शा इन्होंने।
एक चीज एक चीज तो मुझे बड़ी पसंद आ रही है कि जो लोगों का एक समय पर नारा था मिले मुलायम कांशी राम, हवा में उड़ गए जय श्री राम, आज मूर्तियों के उड़ने पर इतनी उनको पीड़ा हो रही है, तो कितना पॉलिटिक्स चेंज हुआ है कि आज इनको भी कहना पड़ रहा है कहां मुलायम कहां कांशी राम, मिलके बोलो जय श्री राम।
आपको भी होनी चाहिए थोड़ी सी, थोड़ी सी आपको भी होनी चाहिए।
ये इतनी तब्दीली हुई है जो कहते हैं मोदी जी के राज में कुछ नहीं हुआ। देखिए अब तो मूर्तियों के विषय में चिंता करने लगे, तो मां लक्ष्मी के अपमान पर बोलिए, रामचरितमानस पर बोलिए और बोलिए कि स्वामी प्रसाद मौर्य जिस प्रकार की बातें करते हैं उस पर आपका क्या स्टैंड है, पर छोड़ दीजिए, उस पर नहीं बोलेंगे ये लोग, छोड़ दीजिए। मैं इनसे पूछना चाहता हूं, देखिए टोपी लगाकर इफ्तार पार्टी में जाना और इफ्तार रखना सरकारी खर्च पर यह सेकुलरिज्म का काम कहलाता है, परंतु अयोध्या में या चाहे वो काशी विश्वनाथ धाम हो या चाहे वो महाकाल हो या चाहे वो आज ब्रज कॉरिडोर हो, ये बांके बिहारी कॉरिडोर हो, जिससे कि सारी वहां के लोगों की आय बढ़ेगी, वहां पर टूरिज्म बढ़ेगा, ये काम करना ये सांप्रदायिक हो जाता है। परंतु वहां पर अगर आपने इफ्तार पार्टी रख दी तो वो तो बड़ा सेकुलर है। और इन्होंने क्या कहा कि इलेक्ट्रिसिटी ऑर्डर जिसकी जितनी ज्यादा जरूरत होती है इसलिए किया। तो मुझे बताइए ना, राजस्थान की सरकार ने दिवाली के समय पर ऐसा ऑर्डर नहीं निकाला था, राजस्थान की सरकार ने नवरात्र के समय ऐसा ऑर्डर नहीं निकाला था, राजस्थान की सरकार ने केवल रमजान की सरकार रमजान के समय पर ऐसा निकाला था।
पर ऑर्डर रमजान के समय निकला था, इसमें कोई दोहराई नहीं है, फिर वापस लिया गया था।
तो मेरा सवाल विवेक सर से है। सर, मुद्दे जो होते हैं या तो जनता तय करते हैं या फिर जनता के प्रतिनिधि ही तय करते हैं।
जी,
वो वही मुद्दे तय करेंगे जो जनता को पसंद आता है। तो अगर बीजेपी अपना कोई मुद्दा चुन रही है, जनता उसे पसंद कर रही है, आप अपने मुद्दे को प्रमोट करने के बजाय दूसरे के मुद्दे में खामियां क्यों निकालते हैं?
that's a very important question. आप आप बीजेपी को काउंटर करिए ना। जब बीजेपी सांस्कृतिक राष्ट्रवाद को मुद्दा बना रही है, बीजेपी उसमें विकासवाद को भी जोड़ रही है और पब्लिक यानी ये जनता और कैमरे की सौर की जनता उस मुद्दे को पसंद कर रही है। आप नापसंद करेंगे तो उससे क्या फर्क पड़ेगा?
जी, उससे यह फर्क पड़ेगा सर, हिटलर भी इस, इस, इस पृथ्वी पे आया था, कम्युनिस्टों ने भगाया था, फांसीवाद था, कल्चरल रिवॉल्यूशन था, चुन के आया था, लोगों का चहेता था। लेकिन अगर फांसीवादी ताकतों को इस देश में बढ़ने दिया, जो धर्म के नाम पे मेजॉरिटी वर्सेस माइनॉरिटी करेंगी, समाज और देश टूट जाएगा। आज तो बहुत अच्छा लग रहा है सांस्कृतिक राष्ट्रवाद, आज बहुत अच्छे लग रहे हैं मंदिर के रिनोवेशन, लेकिन ये मात्र मंदिर का रिनोवेशन नहीं हो रहा है, यहां समाज को बांट के वोट की राजनीति है।
क्या बात कर रहे हैं आप? मंदिर का रिनोवेशन होना समाज को बांटना हो गया?
हाँ, ये समाज को बांट के वोट की राजनीति है, ये वोट की राजनीति है।
क्या बोल रहे हैं आप? आप कह रहे हैं मंदिर का रिनोवेशन, आप कह रहे हैं अयोध्या में मंदिर बनना समाज को बांटना है, काशी विश्वनाथ का मंदिर को
मैं बिल्कुल कह रहा हूं, बिल्कुल आप मंदिर
मैं
बढ़ाना समाज को बांटना है।
बनाइए, आप
कमाल है बात, कमाल की बात है ये तो।
अमीश जी, अमीश जी, अमीश जी,
मंदिर की राजनीति सिर्फ और सिर्फ राम के नाम पे वोट को मांग रहे हैं।
प्रोफेसर आगी, प्रोफेसर आगी, तीस सेकेंड।
अमी अमीश जी, बीच में मत आइएगा सिर्फ। देखिए सीपीएम का क्या मॉडल, सीपीआई का मॉडल था। सेन ब्रदर्स एक होते थे, उन दोनों बेटों को मार दिया। मारने के बाद उनके बेटे के खून से चावल पकाया और माँ को, जिंदा माँ को खिलाया। ये सीपीएम का मॉडल रहा है बंगाल में।
This is ridiculous, ridiculous,
तियमान, तियमान स्क्वायर पर Protest करने वाले स्टूडेंट पर टैंक चलवा दिया।
ridiculous.
ये इन वामपंथियों का है।
आइडियोलॉजी की अमीश भाई एक बात नहीं बोली इन्होंने, सिर्फ उल्टे सीधे सच झूठ तथ्य।
टैंक, टैंक चलवा दिया।
भाई मैं इनसे
चीन
आइडियोलॉजी
पूछना चाहता हूँ, सांस्कृतिक राष्ट्रवाद अगर खराब है तो कल तो ये महात्मा गांधी को भी सांप्रदायिक कह दे। अरे महात्मा गांधी ने हे राम और राम राज्य की कल्पना की थी, आज हे राम और राम राज्य की बात करते हैं। इनके तो अध्यक्ष का नाम सीताराम येचुरी है, ये तो सीताराम को भी कॉम्युनल कह दे भाई। अब सुन लीजिए आप कुलदीप जी का, कुलदीप जी की एक बात,
इन्होंने बोला कि मंदिर का रेनोवेशन, मंदिर का रेनोवेशन जो हो रहा है वो नफरत के एजेंडे को आगे बढ़ा रहा है, वो बड़ी, उस पर आपका रिएक्शन
नहीं नहीं, ये बात इनकी बिल्कुल सही है। औरंगजेब की कब्र पर जाकर फातिहा पढ़ना ये सेकुलरिज्म का सबसे सुंदर गाना है, और वहां पर मंदिर का रेनोवेशन होना, मंदिर का एक्सटेंशन होना, ये सांप्रदायिक है।
नहीं, आप भाई भक्ति भावना नहीं है उसमें, आप भक्ति भाव से करिए ना, भक्ति कहां है?
जब राम जी, एक सेकेंड मुझे बताइए, एक मिनट, एक मिनट मुझे बताइए, प्रभु श्री, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, अगर प्रभु श्री राम इनके सांस्कृतिक आदर्श नहीं है तो भाई सीताराम का नाम बदलकर कर दो बाबर, कर दो उनका नाम बाबर के नाम के पीछे।
भक्ति नहीं है, वोट की राजनीति है भाई। नाम में नहीं, काम में रखा है।
नाम सीताराम है और आदर्श बाबर है, यही तो मैं कह रहा हूं।
आपने नाम देखा, उनका काम देख लो। हाँ, उनका काम देखो, नाम क्या देख रहे हो
इनसे अच्छा तो मैं हूं, भारतीय मुसलमान हूं, पर मेरे आदर्श प्रभु श्री राम है।
नहीं। पर देखिए एक बात तो सत्य है, बाबर से हमारे देश का कोई लेना देना नहीं है, लेकिन सीताराम से है, राम से है, राम और कृष्ण से है, बाबर से कोई लेना देना
अब सुन लेते हैं, कोई लेना देना नहीं, परंतु ये बाबर, ये बाबर, ये बाबर ब्रिगेड है। अब सुन लीजिए, अब बाबर ब्रिगेड है, बाबर
सीताराम येचुरी
नहीं है।
ब्रिगेड को रहने दीजिए।
लेकिन
का लेना देना
अब एक
लेकिन लेकिन कुलदीप कुलदीप
है।
नहीं, कुलदीप जी का, कुलदीप जी ने सही कहा, कुलदीप जी ने सही कहा, कुलदीप जी ने सही कहा, केजरीवाल जी की कोई बराबरी नहीं कर सकता, जिन्होंने अन्ना की उंगली पकड़कर कहा था पहले इस्तीफा होगा फिर जांच होगी।
कुलदीप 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 की बात, तीस सेकंड, तीस सेकंड, तीस सेकंड, कुलदीप कुमार,
आज सुप्रीम कोर्ट राहत नहीं देती है तो बोलते हैं जांच तो छोड़ दो, ये कट्टर ईमानदार है। और कट्टर ईमानदार कहते कहते लालू जी की गोद में बैठ गए, जिनको जेल में डालने वाले थे, आज उनके साथ गलवैयां करते हैं और कहते हैं कि हम लोग कट्टर ईमानदार है। भाई बताइए, सुप्रीम कोर्ट आपके खिलाफ है, कांग्रेस पार्टी कहती है कि शराब घोटाला किया और आज बोलते हैं कि हम लोग जो है सबसे स्वच्छ है, सबसे ईमानदार है।
अरे वाह, तुमने तो ये सच्चता की बात कर रहे हैं। सुनो, हो गया, अब हो गया, हो गया, अब मैं बोल दूं,
एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, कांग्रेस पार्टी ने कहा है ऑन रिकॉर्ड की शराब घोटाले में शिकायत हमने की है, बिल्कुल सही जांच है, कांग्रेस पार्टी झूठी है। और इन्होंने कहा Chhattisgarh में कांग्रेस ने शराब घोटाला किया, Chhattisgarh के मुख्यमंत्री को जेल में डालो।
चलिए अब मैं बोल दूं। अरे ये रिपीट मत क्या करो कैसेट, ये बहुत सुन ली लोगों ने।
ये एक दूसरे के साथ भी है,
सुनिए,
कुलदीप जी, कुलदीप जी,
एक दूसरे के खिलाफ भी बोलते हैं।
देखिए पहली बात
कुलदीप जी, लेकिन शराब घोटाले के अंदर मैं इसलिए बात पूछ रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट ने भी एक मनी ट्रेल की बात करी है। सुप्रीम कोर्ट ने जब मनीष सिसोदिया की आप बेल लेने के लिए गए थे तब उस विषय पर मनी ट्रेल की एक बात करी है, एक टाइम बाउंड इन्वेस्टिगेशन की बात करी है। क्या आपको लगता नहीं है कि भ्रष्टाचार वाले मुद्दे के ऊपर जो बात प्रधानमंत्री कहते हैं कि मैं किसी को खाने भी नहीं दूंगा, मैं खुद भी नहीं खाऊंगा, पब्लिक इस लाइन को पसंद कर रही है, और जब वो भ्रष्टाचार पर कार्रवाई होती है और आप कहते हैं ये विंडिक्टिव पॉलिटिक्स है, उसको पब्लिक हैंड इन हैंड नहीं लेती।
देखिए अमीश भाई, पहली बात तो मैं शराब घोटाले की बात कर लेता हूं। यह मामला निचली अदालत से सुप्रीम कोर्ट तक गया और सुप्रीम कोर्ट तक जाते हुए सबने यह कहा कि कोई सबूत ना निचली अदालत में ईडी पेश कर पाई, ना सीबीआई पेश कर पाई। जब ये सुप्रीम कोर्ट में गया तो सुप्रीम कोर्ट ने भी यह कहा कि यह मामला जो ट्रायल में आएगा तो 10 मिनट ये टिकेगा नहीं, क्योंकि वहां पर उनके पास कोई भी सबूत इसके अंदर नहीं है, 10 मिनट नहीं टिकेगा। सुप्रीम कोर्ट की वर्डिंग बता रहा हूं।
शहजाद, वो कह रहे हैं कि कट्टर ईमानदार है और आप कट्टर भ्रष्टाचारी
पहले तो मैं अपने भाई को बता दूं,
और हाँ, प्रधानमंत्री जी ये बोलते हैं बड़े ईमानदार है,
बता रहे हैं। ठीक
आज की तारीख में तीन
खुद तो आता ही नहीं।
जी,
सवाल है मेरे।
शराब घोटाले पर जब कार्रवाई ईडी की और सीबीआई की, सीबीआई के मामले में भी अंदर है, कोर्ट ने रात नहीं दी, हाई कोर्ट ने कहा कि ये मास्टरमाइंड है। इसमें जब कार्रवाई हुई तो कांग्रेस पार्टी ने अभी एक महीने पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा हमारी शिकायत थी, बिल्कुल सही कार्रवाई हुई। क्या कांग्रेस झूठ बोल रही है? कांग्रेस विद्वेष की भावना से काम कर रही है? अजय माकन से लेकर सुप्रिया श्रीनेत, पवन खेड़ा। दूसरी बात, जो अरविंद केजरीवाल ने 2013 में कहा था कि सोनिया गांधी, लालू प्रसाद यादव ये भ्रष्ट है, इनको जेल में डालो, क्या वो आज अपनी बात से फिर गए? उस समय झूठ बोल रहे थे, भ्रष्ट नहीं थे, या आज उन्होंने कॉम्प्रोमाइज कर दिया है? और तीसरी बात, मुझे केवल तीसरी बात बता दीजिए कि
अरे जीतन राम मांझी ने जो कहा था सही था
ये
supreme court
गलत था?
अब आप अब आप अब शांत रहिए, शांत रहिए, अपने टर्न पे वेट करिए।
supreme court supreme court supreme सुप्रीम कोर्ट ने केवल ईडी के मामले में नहीं, सीबीआई के मामले में, जिसमें कोई पीएमएलए का कानून नहीं है, उसमें पीओसीए का कानून है, उसमें आईपीसी का और सीआरपीसी का कानून है, उसमें भी बेल रिजेक्ट की है।
ये ये गलत है। ओके शहजाद,
तो पीएमएलए कानून का बहाना बनाना बंद कीजिए। चौदह पार्टियां गई थी ईडी के खिलाफ, कुछ नहीं मिला, झुंझुना मिला। अब बताइए, अन्ना की उंगली पकड़ के आने वाले लोग लालू के साथ क्यों बैठे?
अरे मैंने कब कहा?
लालू करप्ट है कि नहीं? लालू चार बार कन्विक्टेड है, चार बार, वन टू थ्री
सुनिए सुनिए सुनिए,
ठीक है, बताइए बताइए।
फोर, कितनी बार कन्विक्टेड है?
ठीक है,
पीडीपी के
चार।
लालू यादव, लालू यादव करप्ट है कि नहीं है?
पीडी सुनिए ना, ये तो अपनी सत्ता के लिए पीडीपी के साथ सरकार बना लेते हैं, जो
लालू को कन्विक्टेड नहीं बोल पा रहे हैं। चलिए,
अब पीडीपी के साथ कौन है?
कसाब का ये बना लेते हैं, ये
अब पीडीपी की
अब पीडीपी के साथ ये है, अब पीडीपी के साथ, चलिए
सरकार बनाते हैं, पीडीपी के साथ बनाई थी सरकार इन्होंने, सरकार
इन्होंने
एक सेकंड, एक
चलाई,
बनाई, पर अब आप हैं,
सेकंड,
पीडीपी के साथ सरकार चलाई इन लोगों ने।
पर अब आप हैं उनके साथ।
अरे इन्होंने पीडीपी सरकार चलाई है इन्होंने।
मैं लालू प्रसाद इकलौते व्यक्ति, लालू प्रसाद एक ही,
अजीत पवार भ्रष्ट है नहीं बता दीजिए। अरे अजीत पवार में तो बता दीजिए प्रधानमंत्री, हाँ बताइए, बताएं
ठीक है, ये अजीत पवार बताएंगे, अब लालू यादव बताइए।
हाँ
अजीत पवार बताएं।
ठीक है, हो गया, हो गया। ये बताएं लालू यादव करप्ट है कि नहीं है, ये बताएं अजीत दादा पवार करप्ट है कि नहीं है। ठीक है, हो जाए मुकाबला।
एक सेकंड,
पहले कौन बोले, पहले कौन बोले? पहले आप बोले, आप बोले।
अब अब मैं एक सेकंड, करप्ट कोर्ट डिसाइड करती है कन्विक्शन के बाद।
चलिए, अजीत पवार करप्ट है कि नहीं है? जी, तीस सेकंड। जी जी
अजीत पवार कन्विक्टेड नहीं है। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, अब ये क्या तरीका है यार, ये क्या तरीका है भाई?
सर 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 सर, ये ये आप बोलिए, आपकी आवाज आ रही है।
मैं कह रहा हूं कि कोर्ट के द्वारा कन्विक्टेड सर्टिफाइड करप्ट कौन है? लालू प्रसाद चार बार है, हाँ या ना, हाँ या ना बोल दीजिए।
ठीक है भाई, उन्होंने जवाब दिया लालू यादव करप्ट है कि नहीं है कोर्ट द्वारा।
देखिए देखिए मुझे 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 पहले शहजाद भाई बता दें।
लालू चार बार कन्विक्टेड है, हाँ या ना?
अरे सुन लीजिए यार, आप
नहीं नहीं नहीं, अब
अब अब
चिल्लाएंगे, अब सुनेंगे नहीं, अब सुनेंगे
अब मैं भी वही करूंगा।
दस सेकंड,
नहीं, अब सुनेंगे नहीं, ये मुझे पता है।
ये चार बार कन्विक्टेड है कि नहीं है बताइए? चार बार कन्विक्टेड है, अरे सुनना क्या है?
अरे चलिए बताइए,
दस
लालू के बारे में
ये बताइए,
सेकंड, आपकी आवाज आ रही है, दस सेकंड,
आपने बोला था कि वो करप्ट है, अब तो चार बार कन्विक्टेड है भाई, चार बार कन्विक्टेड है कि नहीं
देखिए सुनेंगे नहीं। मैं तो इनसे पूछना चाहता हूं, आप ये बताइए, प्रधानमंत्री मोदी
दस सेकंड, दस
है?
जी
सेकंड दे दीजिए।
कन्विक्टेड है कि नहीं है?
जिनको पूरा देश मानता है, सजा भी मानते होंगे, प्रधानमंत्री जी ने कहा था, प्रधानमंत्री जी ने कहा था अजीत पवार सत्ता का घोटालेबाज है, बताइए ना, बौखला गए?
दोषी, दोषी कौन है? दोषी कौन है? दोषी, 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 दोषी। वीडियो सुना दो, वीडियो सुना दो, सुना दो वीडियो, सुना
यही बौखलाहट है इनकी,
अच्छा
दो वीडियो,
बौखलाहट यही
ठीक है, सीज सीज
सुना दो वीडियो।
है, बौखलाहट यही है इनकी, ये
फायर, सीज फायर। अच्छा आप
दोषी कौन है?
सुनना नहीं चाहते हैं, बौखलाहट यही है,
देखिए, ला, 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 नहीं मैं
दोषी कौन है?
सुनना नहीं चाहते।
देखिए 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 लालू
मैं तो पूछ रहा हूं इनसे, जो मोदी जी ने कहा था वो सस्ता है झूठ था, बता दे। जो मोदी जी ने कहा था सस्ता है झूठ था, बता दे वो बताइए।
केजरीवाल ने सोनिया को करप्ट बोला था, मानते नहीं मानते?
जो मोदी जी ने कहा था सस्ता झूठ था, अजीत पवार को मोदी जी ने सत्तर हजार का घोटाले में बताया था, वो
सोनिया को करप्ट बोला था, मानते कि नहीं मानते बताइए। अच्छा चलिए एक सेकंड, एक सेकंड भाई, अमीश
जी जी
सस्ता है झूठ था,
जी ऐसे मत कीजिए, एक
जी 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 जी
बताइए, बताइए, बताइए।
सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड। अब इन्होंने, एक सेकंड, अब इन्होंने कहा कि
आ रहा हूं मैं, आपको पंद्रह सेकंड दे दूंगा।
चलिए हेमंत शर्मा बता दीजिए, हेमंत शर्मा बता दीजिए, नहीं है क्यों लेके घूमते थे फिर, क्यों लेके घूमते थे बताइए, क्यों लेके घूमते थे वोटर स्कैम का घोटालेबाज, क्यों लेके घूमते थे बताइए, क्यों लेके घूमते थे वोटर स्कैम घोटालेबाज बताइए, अजीत पवार बताइए, भ्रष्ट है नहीं भ्रष्ट है?
अरे भाई नहीं है करप्ट, नहीं है करप्ट, नहीं है करप्ट। अब बोलिए सोनिया गांधी करप्ट है कि नहीं है? अब बोलिए सोनिया गांधी करप्ट है कि नहीं है? क्योंकि कोर्ट ने इसको केस को रिजेक्ट कर दिया। बोलिए सोनिया करप्ट है कि नहीं? अब बोलिए सोनिया करप्ट कि नहीं? नहीं है करप्ट। एक सेकंड, एक सेकंड,
अब एक एक सेकंड, एक एक
मोदी
मैं
एक
झूठ बोल रहे थे,
क्लियरली बोलता हूं, मैं आपको क्लियरली बोलता हूं, जब तक कोई
एक एक करके, एक एक करके, एक एक करके
ये बोल रहे मोदी झूठ बोलते हैं, ये बोल रहे मोदी झूठ बोलते हैं, ये बोल रहे मोदी
आदमी, जब तक कोई आदमी, जब तक, अरे यार ये क्या तरीका है भाई,
आप बोलिए, आपकी आवाज आ रही, बोलिए बोलिए।
झूठ बोल रहे हैं, ये बोल रहे मोदी झूठ बोलते हैं,
जब तक कोई आदमी कोर्ट के द्वारा कन्विक्टेड नहीं होता, अजीत पवार का नाम ही नहीं लिया था, आप देख लीजिए वो वीडियो।
मोदी झूठ बोलते हैं क्या? अरे मोदी झूठ बोलते हैं बताइए, बताइए पहले बताओ, बीच में कौन बोलता है अमीश भाई, आप बता दीजिए आज।
मैं, आपने बोला,
आप दोनों, आप दोनों तरफ से
नहीं आप
आपने बोला,
बोला जाए। आप आप अपनी अब मेरा निवेदन।
बताइए, मैं जवाब ये बता दीजिए कौन बीच में बोला था बता दीजिए, ऑडियंस बता दीजिए कौन बोला था बीच में?
अच्छा आप अब मत बोलिए, अब मत बोलिए, अब अब मत बोलिए, अब अब बोलिए, अब मत बोलिए।
ये बोले थे ना, जैसे को तैसा, जैसे को तैसा।
देखिए इशारा आपकी तरफ आ रहा है। ओके ओके, अच्छा ठीक है ठीक है।
एक सेकंड, मैं ये बढ़िया है।
आ ये बढ़िया, जो बीच में बोले वो करप्ट है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
अब इनके इनके पैमाने को अपनाते हुए मैं तो ये कह रहा हूं कि अगर बयानों की बात करें तो सबसे पहले Sonia corrupt, Lalu corrupt, Mulayam corrupt, NCP corrupt, Sharad Pawar corrupt, ये सारी बातें 2012 में 13 में वाड्रा करप्ट ये किसने कही थी? अरविंद केजरीवाल ने लिस्ट निकाल के कही थी। अब अरविंद केजरीवाल जी से सवाल है, उनमें से तो एक चार बार कन्विक्टेड है, क्या कन्विक्टेड व्यक्ति को कम से कम आप करप्ट मानते हैं? हाँ या ना?
ठीक है, जवाब पंद्रह सेकंड।
देखिए देखिए मैंने इनसे इन्होंने इन्होंने सोनिया जी का गिनवा दिया, सबका गिनवा दिया। मैं कह रहा हूं अरे आप तो बीजेपी के प्रवक्ता हो, मोदी जी आपके नेता हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं, आप उनकी बात को झूठ कैसे मान सकते हो? मैं तो बड़े सच्चाई से लेता हूं। उन्होंने मन से खड़े होकर कहा था कि अजीत पवार एनसीपी सत्तर हजार करोड़ के घोटालेबाज, और दो दिन बाद प्रधानमंत्री जी ने बगल में लाके उसको बैठा लिया,
वो तो आपको भी करप्ट बोलते हैं।
पर लालू यादव कन्विक्ट है कि नहीं है?
अपनी पार्टी में शामिल कर लिया। सुन लीजिए हेमंत है ना, शामिल कर लिया।
लेकिन लेकिन और सीरियस नोट, लालू यादव लालू यादव कन्विक्ट है कि नहीं है?
अरे कैसा भ्रष्टाचार में वार है ये, कैसा भ्रष्टाचार में वार है कि वो नारायण राणे जिसको जो भ्रष्टाचार में था, ईडी उसके घर में गई हुई थी, उसको भाजपा में शामिल करा लिया।
पर लालू यादव तो कांग्रेस के टाइम पे कन्विक्ट हुए।
देखिए सुनिए, मोदी जी को भ्रष्टाचार से कोई मतलब नहीं है, उनको मतलब है कैसे भी जोड़ तोड़ के अपनी सरकार बनाओ, भाजपा में शामिल कराओ।
ओके ओके, पब्लिक पब्लिक भ्रष्टाचार पे पब्लिक जरूर बोलना चाहेगी, ऑडियंस जरूर बोलना चाहेगी। ए, एक एक सवाल, एक एक सवाल, जल्दी जल्दी अपनी राय रखिए। भ्रष्टाचार मुद्दा है हाँ या ना में? खड़े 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 होके बोलिए, खड़े होके बोलिए।
बहुत बड़ा मुद्दा है, बहुत बड़ा मुद्दा है भ्रष्टाचार। लेकिन आ, मेरा जो सवाल ये है, बहुत बड़ा मुद्दा है क्योंकि उस भ्रष्टाचार का कहीं पे कोई एंड पॉइंट नहीं, कोई नहीं लगा रहा है।
बहुत बड़ा मुद्दा है, क्यों बड़ा मुद्दा है?
पहले जो मुद्दे होते थे, मुख्य मुद्दे वो होते थे भ्रष्टाचार, petrol prices, gas prices, unemployment. लेकिन अब जो मुख्य मुद्दा होता है वो धर्म का मुद्दा होता है।
ये ना
आज की आपकी ऑडियंस की प्रशंसा करना चाहूँगा, बहुत ही मेजर और बहुत समझदार ऑडियंस है, इसके लिए आप ताली बजाओ।
बिल्कुल।
और सबने भेद, पार्टी का भेदभाव ना करके गंभीर प्रश्न पूछे हैं। दूसरे, अभी हमारी जो परिचर्चा शुरू हुई थी वो हुई थी चुनाव से, विधानसभा से, और वो करप्शन पे आ गई।
जी
एक जुमला बहुत ताकत लगा के बोला गया कि मोदी जी ने कहा था ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। अगर मोदी जी इस जुमले के प्रति समर्पित होते तो आज केंद्रीय मंत्री नरेंद्र तोमर का बेटा आज जेल में होता, जिसके ऑडियो घूम रहे हैं। दस दस हजार करोड़, पंद्रह पंद्रह हजार करोड़ के ट्रांसफर हैं। दूसरी बात अमीश जी, ओसीसीआरपी एक यूरोपियन क्या पूरे देश के पत्रकारों का समूह है जिसने अडानी के खिलाफ रिपोर्ट दी है कि कितने हजार करोड़ का, बीस हजार करोड़ का घोटाला कैसे कैसे किया, सबूत दिए हैं। मोदी जी ने जांच तक नहीं बैठाई। तीसरे, अगर मोदी जी ईमानदार होते तो हेमंत विश्व शर्मा असम के मुख्यमंत्री ना होते और अजीत पवार सरकार में ना होते।
ठीक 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 है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, मैं आऊंगा विवेक, आपके याद आऊंगा।
तो ये
एक सवाल और, एक सवाल और। जी जी
सुप्रीम कोर्ट ने जांच करवाई, इसको भरोसा, इनको भरोसा नहीं है। मैं इनसे कहता हूं, मैं हाँ, मेरी बात सुनिए ना, इनको कहिए कि एक बार chhattisgarh और राजस्थान में जो प्रोजेक्ट दिया गया वो सही है गलत है?
कोई जांच नहीं हुई, कोई जांच नहीं हुई।
जी, ठीक है ठीक है
chhattisgarh में
मैं मैं मैं
ठीक है, विवेक
प्रोजेक्ट दिया गया अडानी
टेन
विवेक
को, सही गलत बोलिए
सेकेंड, दस
विवेक।
एक बार,
सेकेंड, दस
भाई।
नहीं पूछे इनसे एक बार, पंजाब में
सेकेंड, शहजाद रुक जाओ आप,
लेकिन
भी दिया गया, ये सही है गलत?
दस सेकेंड, दस सेकेंड, दस सेकेंड।
मैं व्यूअर्स बड़ी खबर बता रहा हूं, कांग्रेस ने राजस्थान में एक पोस्टर रिलीज करा है जिसमें न मल्लिकार्जुन खड़गे की तस्वीर है, न गुज्जर नेता सचिन पायलट की तस्वीर है। इसको लेकर बड़े सारे सवाल खड़े हो गए हैं। बीजेपी कह रही है कि एक दलित कांग्रेस के चीफ को हटा दिया गया है और एक बड़े गुर्जर नेता को हटा दिया गया है।
बीजेपी उसको विषय बना रही है, यह एक बड़ा विषय है। मैं इसके ऊपर आपकी राय लेना चाहता हूं। भाटी जी, क्या कहना चाहते हैं आप इस विषय के ऊपर? क्या आपको लगता है सचिन पायलट को दरकिनार करना कांग्रेस के लिए टेढ़ी खीर होगा, क्योंकि उस पोस्टर में rahul gandhi है और अशोक गहलोत है?
देखिए, घूम के हम वहीं घूम के हम वहीं आगे जहां से शुरू हुए। तो मैंने शुरू में बोला था कि मोदी जी की बौखलाहट देख के पता चलता है कि चुनाव हार रहे हैं।
जी
एक दिन पहले तो क्या खड़गे को गाली दे रहे थे, खड़गे मेरे बाप को पकड़ लिया, खड़गे ने मेरे बाप पे चले गए खड़गे, और अगले दिन खड़गे के प्रति सहानुभूति होगी। खड़गे की फोटो क्यों नहीं है कांग्रेस के वो पोस्टर में? अब कांग्रेस बीजेपी किसकी फोटो लगाती है, इसको हमसे क्या, हमें क्या लेना देना, और कांग्रेस किसके लगाती है, इसका मोदी जी से क्या लेना देना, उन्हें अपना काम करना था।
ठीक है, जवाब जवाब शहजाद, शहजाद आप तो राजस्थान में रह के आए, क्या आप ये क्यों, वो ये विषय क्यों है?
देखिए ऐसा है,
कांग्रेस का इंटरनल मैटर है, वो नहीं समझते कि आ, सचिन पायलट और खड़गे साहब को निकाल के दिखा के वोट मिलेंगे, राहुल और अशोक गहलोत का चेहरा चमकेगा।
rahul gandhi मात्र एक सांसद है कांग्रेस पार्टी के, उनकी अभी अधिकृत कोई पोजीशन कांग्रेस पार्टी में नहीं है। उनका इतना बड़ा उतना तो मतलब पारिवारिक पार्टी है ना, मतलब पार्टी नहीं है, परिवार का दल है, परिवार की कंपनी है, मान ले।
आप भी जानते हैं rahul gandhi कौन है कांग्रेस के लिए।
मतलब कि मल्लिकार्जुन खड़गे केवल नाम के है, रिमोट कंट्रोल्ड है, वो कोई अध्यक्ष नहीं है, वो नॉमिनल हेड है। जैसे कि मनमोहन सिंह थे, उनको भी कोई पावर नहीं थी, असली चलाने वाली सोनिया गांधी थी। परंतु मेरा सवाल ये है कि देखिए, राजस्थान में सबसे ज्यादा दलितों के साथ उत्पीड़न, करौली में दलित बच्ची के साथ रेप, एससी आयोग के अध्यक्ष ने करौली खिलाड़ीलाल बैरवा ने इस्तीफा दे दिया।
जी जी जी
वहां पर जिस प्रकार से गुर्जर समाज का अपमान किया गया, सचिन पायलट का अपमान किया गया, राजेश पायलट से लेकर पूरे दलित समाज का अपमान किया गया, उसकी लंबी श्रृंखला में आज ये दिखाई दे रही।
जी, ये ये कौन सी लाल डायरी है? ये बीजेपी की लाल डायरी है क्या?
ये बीजेपी की लाल डायरी नहीं, ये राजेंद्र गुढ़ा, और वो भी बीएसपी से जुड़े हुए थे।
तो आपके पास है डायरी?
नहीं, मेरे पास नहीं है, ये तो सांकेतिक है। असली डायरी, असली डायरी और उसके कारनामे अशोक गहलोत के पास ही होंगे।
अच्छा
और उस डायरी में लिखा है कि पिताजी की सरकार की गारंटी मैं भी नहीं ले सकता, बेटा भी लेने को तैयार नहीं है।
ठीक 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 है। क्या ये कांग्रेस का सेल्फ गोल है?
देखिए, कोई सेल्फ गोल नहीं है, ये जातिवाद फैलाने की कोशिश कर रही है भाजपा
विवेक, क्यों?
कास्ट सेंसस की बात करने वाले जातिवाद की बात कर रहे हैं, बताओ।
और इनको लग रहा है, इनको लग रहा है कि कहीं ना
दस सेकेंड।
मतलब कि सौ चूहे खा के ये कौन सी नीति है?
कहीं गुजर वर्सेस जाट करें। अब आप सुनिए, मैं उसका उत्तर भी एक दे देता हूं जो करप्शन वाली बात आई थी। आईएनडीए का जो अलायंस है बड़ा मजबूत अलायंस है, बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं कि साहब लालू के आप साथ थे या नहीं थे, लेकिन इसलिए, इसलिए
हाँ, बड़ा मजबूत। ये मध्य प्रदेश में देखा मजबूती हमने।
मध्य प्रदेश में
कमलनाथ ने
नहीं नहीं
मजबूती आई।
कहा कि अखिलेश को वोट देना वेस्ट है।
बिल्कुल बिल्कुल सुनिए, 2024 में, 2024 में यह जरूरी है, हम मंदिर के खिलाफ नहीं, मस्जिद के खिलाफ नहीं,
अच्छा, एक लाइन, एक लाइन,
शुक्रिया, शुक
रिनोवेशन के खिलाफ नहीं, सुन लीजिए,
एक लाइन, एक लाइन,
जी जी जी,
लेकिन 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 उसका जो राजनीतिक
अमित जी एक लाइन, अमित
अमीश भाई,
प्रयोग है उसके
जी एक लाइन, एक लाइन, अमित जी
अमीश भाई 10
खिलाफ है।
एक लाइन, अमित जी
और।
सेकंड दीजिएगा,
केवल एक लाइन।
शुक्रिया आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग यहाँ आए।
अमीश भाई 10 सेकंड।
फिलहाल ye desh hai hamara के आज के एडिशन को यहीं समाप्त करते हैं। उम्मीद है आज का कार्यक्रम आपको पसंद आया होगा। जनता जनार्दन आपका बहुत बहुत अभिनंदन। फिलहाल ye desh hai hamara में इतना ही। नमस्कार।